दोस्तों नमस्कार, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ सभी अच्छे होंगे। देखिए, आप लोगों के बहुत सारे क्वेश्चन हैं कि सर कांस्टेबल से प्रमोशन का प्रोसेस समझाइए एक बार। कांस्टेबल से लेकर जैसे जैसे प्रमोशन होते हैं डिपार्टमेंटली या फिर एग्जाम के थ्रू, वो किस प्रकार से होते हैं। देखो, आज हम पूरा प्रोसेस समझाएंगे आपके प्रमोशन का, ठीक है दोस्त। देखो, हम देखेंगे सबसे पहले यदि हम कांस्टेबल भर्ती होते हैं, यदि हम कांस्टेबल भर्ती होते हैं, कांस्टेबल की बात करेंगे सबसे पहले। कांस्टेबल भर्ती होते हैं तो देखो, हमारे जो सीपी साहब थे राकेश अस्थाना सर, उन्होंने एक प्रोसेस बनाया था कांस्टेबल के प्रमोशन के लिए 10, 20 और 30 का। मतलब कांस्टेबल के बाद यदि उसकी 10 साल की जो नौकरी पूरी हो गई हो तो उसे हेड कांस्टेबल बना दिया जाएगा। 10 साल की नौकरी पूरी होने पर हेड कांस्टेबल की उसके फीस लग जाएंगी। उसके बाद यदि 20 साल की नौकरी पूरी हो जाएगी तो उसके क्या हो जाएगा, उसे एएसआई बना दिया जाएगा, एएसआई यानी 1 स्टार, ठीक है भाई। और यदि उसकी नौकरी की 30 साल पूरी हो जाएंगी, जॉब की 30 साल पूरी हो जाएंगी, तो उसे क्या हो जाएगा, सब इंस्पेक्टर बना दिया जाएगा, एसआई 2 स्टार, ठीक है। आगे समझ में। ये तब है जब आप कोई भी कैसा भी यानी आउट ऑफ टर्न प्रमोशन नहीं लेते हो, ठीक है। ये 10 20 30। अच्छा, ये चीज जब भी लागू होती है जब आपका करेक्टर रोल बिल्कुल साफ हो, मतलब आपके कोई भी रेड पेन नहीं चली हो, ठीक है। कोई आपके खिलाफ आपकी जो आ, आपके करेक्टर रोल पे जो है कोई ऐसी घटना जो दर्ज ना हो, कोई ऐसी चीज दर्ज ना हो जिससे जो डिपार्टमेंट की छवि को धूमिल करने वाली हो, ठीक है। ये सब चीजें होती है। तो आपको प्रमोशन किस हिसाब से मिलेगा, 10 20 30 के हिसाब से। 10 साल में हेड कांस्टेबल, 20 साल में आपका एएसआई और 30 साल में आप सब इंस्पेक्टर हो जाओगे और सब इंस्पेक्टर से ही रिटायर हो गए। अच्छा, कांस्टेबल होने के बाद अब देखो, यदि देखो एक दूसरी चीज होती है, जब हमारी जॉब, हमारी नौकरी हो जाती है 5 साल की, 5 साल की नौकरी पूरी हो जाती है तो हमें एक मौका मिलता है, हमें एक अवसर प्राप्त होता है, हम एलिजिबल हो जाते हैं किसके लिए, बी वन एग्जाम के लिए। बी वन एग्जाम के लिए जो कि क्या है, एग्जाम होता है प्रमोशन का, किसके प्रमोशन का एग्जाम होता है, हेड कांस्टेबल का। बी वन का जो एग्जाम होता है, 5 साल बाद जब हमारी नौकरी पूरी हो जाती है 5 साल की, उसके बाद देखिए हम एलिजिबल हो जाते हैं बी वन के एग्जाम में बैठने के। यदि आप बी वन के एग्जाम से, बी वन के एग्जाम से हेड कांस्टेबल हो जाते हो, बी वन के एग्जाम से हेड कांस्टेबल हो जाते हो, तो उसके 10 साल बाद आप एएसआई हो जाओगे।
उसके दस साल बाद आप ऐसा ही हो जाओगे। और यदि आपकी जॉब अगर नौकरी बची, यदि आपकी नौकरी बच जाती है और आपका करेक्टर रोल अच्छा रहता है तो आपका सब आप इंस्पेक्टर तक जा सकते हैं, ठीक है। अच्छा, अब यदि आप इसमें देखो बी वन का आपने एग्जाम क्लियर कर लिया और यदि आप आउट ऑफ टर्न प्रमोशन ले लेते हो ओटीपी, पहले क्या था, पहले क्या था, कितने भी प्रमोशन ले सकते हैं, तो लोग जो है आपके एडिशनल डीसीपी, ठीक है, और आप एसीपी तक पहुँच जाते थे कांस्टेबल से भर्ती होकर। लेकिन अब क्या कर दिया है भाई, अब कर दिया है कि अब जो डिपार्टमेंट से आपको दो ओटीपी मैक्सिमम, मैक्सिमम सिर्फ आपको दो ओटीपी मिल सकते हैं, मैक्सिमम दो आउट ऑफ टर्न प्रमोशन मिल सकते हैं, ठीक है, दो आउट ऑफ टर्न प्रमोशन मिल सकते हैं। आप कोई ऐसा काम करते हो, किसी ऐसे मुलजिम को, किसी ऐसे व्यक्ति को पकड़ते हैं, कोई बड़ा खतरनाक व्यक्ति रहा हो, ठीक है, या फिर कोई ऐसा काम करते हैं, डिपार्टमेंट की एक उत्कृष्ट छवि प्रदर्शित करते हो आप, ठीक है, उसके लिए ओटीपी दिए जाते हैं, आउट ऑफ टर्न प्रमोशन, ठीक है। अच्छा, ये आपका देखो कांस्टेबल से भर्ती होकर आप तीस साल में यदि आप करेक्टर रोल ठीक रहेगा तो तीस साल में आप सब इंस्पेक्टर पहुँच ही जाओगे। और यदि आप देखो बी वन का एग्जाम क्लियर कर देते हैं या फिर देखो आप ओटीपी प्राप्त कर लेते हैं तो उसमें आपकी अलग स्थिति होगी, ठीक है, आप उसमें आप इंस्पेक्टर तक जा सकते हैं, इंस्पेक्टर एसीपी तक जा सकते हैं, ठीक है। पहले क्या था, ओटीपी कितने भी ले सकते थे तो बहुत बड़ी रैंक तक चला जाता था कांस्टेबल, लेकिन बाद में संशोधन करके क्या कर दिया गया कि दो ओटीपी से ज्यादा नहीं हो सकते, दो ओटीपी से ज्यादा नहीं मिल सकते, ठीक है भाई, सभी के लिए हो गया ये, ये कांस्टेबल के लिए नहीं, सभी के लिए हो गया है, ठीक है। अच्छा, अगर बात करी जाए देखो मिनिस्ट्री वालों के हेड कांस्टेबल से जो भर्ती होते हैं, हेड कांस्टेबल से जो भर्ती होते हैं, देखो अपने सामने उदाहरण कई सारे हैं कि जो हेड कांस्टेबल से जो भर्ती होते हैं अमूमन वो इंस्पेक्टर तक पहुँच जाते हैं, इंस्पेक्टर रैंक तक पहुँच जाते हैं अमूमन आराम से, ठीक है। लेकिन वो क्या है, हेड कांस्टेबल आपको पता मिनिस्ट्रियल वाले जो, ये हेड कांस्टेबल जो मिनिस्ट्रियल वाले हैं ये ऑफिस के ही इंचार्ज वगैरह बनाए जाते हैं, ठीक है, इन्हें कहीं का कोई थाना प्रभारी नहीं लगाया जाता, ये ऑफिस से होते हैं, करेक्टर रोल ब्रांच है, एसआईपी है, ये ठीक है, एचएपी है, एसआईपी है, इन सभी के इंचार्ज बना दिए जाते हैं, ठीक है। तो ये है। अब मिनिस्टर वाले जो है और जो टीपीओ वाले हैं ये आप इंस्पेक्टर रैंक तक पहुँच जाते हैं आसानी से, ठीक है, इंस्पेक्टर रैंक तक आसानी से पहुँच जाते हैं, क्योंकि इनके देखो ऐसा होता है मिनिस्टर वालों के, ऑफिस वालों के रिवॉर्ड वगैरह बहुत सारे बनते रहते हैं, ठीक है, समय समय पर रिवॉर्ड बनते रहते हैं, उसका भी देखो लाभ होता है कि मान के चलो देखो प्रमोशन में क्या होता है, मान के चलिए कोई ए है और बी है, ए और बी है, आप दोनों एक साथ ही भर्ती हो, सेम डेट भर्ती हो, सेम डेट है, और यदि आपका करेक्टर रोल सेम है मतलब आपका कोई भी, आपको कोई भी दंड नहीं दिया गया है, ठीक है, कोई भी दंड नहीं दिया गया है, ठीक है। अच्छा अब इसमें आप क्या होगा, प्रमोशन का क्या होगा? अब मान चलो इन दोनों में से एक को प्रमोशन लेना, मिलना है, इन दोनों में से किसी एक को प्रमोशन देना है, तो क्या होगा? अब इसमें देखा जाएगा रिवॉर्ड का देखा जाएगा, रिवॉर्ड किसके पास ज्यादा है, रिवॉर्ड जो है, रिवॉर्ड किसके पास ज्यादा है। यदि इसके पास दो है, इसके पास एक है, तो इससे पहले जो प्रेफरेंस दी जाएगी, सबसे पहले इसे, ठीक है, प्राथमिकता इस पहले ए, ए को दी जाएगी। रिवॉर्ड वगैरह जो है, ये भी चीज भी आपको देखो, ये भी फैक्टर होते हैं आपके आपके प्रमोशन में, ठीक है भाई। और आपका जो पनिशमेंट होता है, पनिशमेंट होता है, पनिशमेंट से भी आपका क्या है, लेट प्रमोशन होते हैं। पनिशमेंट तो उसमें अलग अलग होता है सब, कि ये पनिशमेंट मिला है तो इतने समय छह महीने के लिए आपका लेट कर देंगे, ठीक है, या फिर सर्विस शॉर्ट हो जाती है। सर्विस शॉर्ट का मतलब दोनों साइड से सर्विस काट देती है, छह छह महीने, छह महीने बाद की भर्ती माने जाओगे और छह महीने पहले रिटायर करे जाओगे आप, ठीक है ना। ये होता है ये सारी चीजें, ठीक है, आप लोगों के। और अब दूसरी चीज है, यदि आप कांस्टेबल भर्ती हो जाते हो, कांस्टेबल भर्ती हो जाते हो, अब हम क्या है, कांस्टेबल के बाद तीन साल बाद हम एलिजिबल हो जाते हैं सीपीओ डिपार्टमेंटली, यानी या फिर sub inspector departmental. Departmental exam के लिए हम क्या हो जाते हैं, एलिजिबल हो जाते हैं। सीपीओ के थ्रू जो होते हैं, अलग वैकेंसी आती है उनकी। अब यदि आप डिपार्टमेंट से डिपार्टमेंटली एग्जाम देकर आप यदि सब इंस्पेक्टर हो जाते हो, सब इंस्पेक्टर हो जाते हो, तो भाई देखो आप जो है, आप एसीपी तक, जिसे हम डीएसपी बोलते हैं, कमिश्नरी में उसे एसीपी बोला जाता है, तो एसीपी तक पहुंच जाते हैं आराम से, ठीक है, एसीपी तक पहुंच जाते हैं यदि आपके खिलाफ कोई बड़ी कार्रवाई वगैरह ना हो, ठीक है, तो एसीपी तक वो पहुंच सकता है आराम से, ठीक है। तो ये है, आप कांस्टेबल से देखो, सारी चीज कांस्टेबल से ही बताई मैंने, कांस्टेबल से आप डिपार्टमेंटल एग्जाम देकर, कांस्टेबल से आप बी वन का एग्जाम देकर, कांस्टेबल से आप ओटीपी लेकर, ठीक है, और कांस्टेबल से आप देखो, ठीक है, एसीपी तक पहुंच जाते हैं, ठीक है भाई। और मिनिस्टर वालों का बताया मैंने, मिनिस्टर वालों का क्या है, आप इंस्पेक्टर तक पहुंच जाते हो अमूमन, ठीक है भाई। अब कोई है जिसने अपना करेक्टर रोल ही बिल्कुल खराब कर रखा है तो फिर वो मुश्किल हो ही जाएगी, वो तो कोई भी रैंक का सही, किसी भी रैंक का सही, ठीक है। अच्छा ठीक है भाई, ये है मोटा मोटी। अगर अब भी आपका कोई क्वेश्चन है, डाउट है, तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो में, जय हिंद।